नमस्कार, जय हिंद। ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, यदि आपने लूसेंट पढ़ी है तो लूसेंट के एक क्वेश्चन है और एनसीईआरटी का सार, लूसेंट क्या है, एनसीईआरटी जो होती है उसका जो किताबें हैं उसका सार है। आप चाहें तो लूसेंट के पहले पेज पर देख सकते हैं, उसमें लिखा हुआ है। तो ये क्वेश्चन आपको पिछले 30 साल से बार बार पूछे जा रहे हैं और आगे भी आने की पूरी पूरी संभावना है। तो लूसेंट के एक क्वेश्चन है, 50 क्वेश्चन, आधे क्वेश्चन सही करके दिखाइए इसमें से, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर रचना के संदर्भ में एंटीबॉडीज क्या होता है? तो एंटीबॉडीज होते हैं आपके प्रोटीन्स, ऑप्शन नंबर यहां पर भी प्रोटीन्स राइट आंसर है। सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो सेरेब्रम ये आपका मस्तिष्क से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी मस्तिष्क राइट आंसर। भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार इनमें से कहां पाया जाता है? तो भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार आपका झारखंड में पाया जाता है, option number B Jharkhand right answer है। भारत की जनसंख्या कब 100 करोड़ हो गई थी? तो भारत की जनसंख्या मई 2000 में 100 करोड़ को पार कर गई थी, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र कहां पर स्थित है? सबसे पहला जल विद्युत शक्ति केंद्र ये आपका शिव समुद्रम में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी शिव समुद्रम प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मैटूर बांध किस नदी पर बांधा गया है? तो मैटूर बांध ये आपका कावेरी नदी पर बांधा गया है, ऑप्शन नंबर बी कावेरी नदी राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में तांबा खनिज का सबसे बड़ा भंडार है? तो तांबे का सबसे बड़ा भंडार है आपका राजस्थान में, ऑप्शन नंबर डी राजस्थान प्रश्न के लिए राइट आंसर है। राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है किसका? तो राजाजी राज-, राष्ट्रीय पार्क एशियाई हाथियों का प्राकृतिक आवास है, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। साबरमती नदी किस शहर के किनारे बहती है? तो साबरमती जो नदी है ये अहमदाबाद के किनारे बहती है। और साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल किसके बारे में कहा गया है? कमेंट करके बताइए। साबरमती के संत तूने कर, कर दिया कमाल किसके बारे में कहा गया है? कमेंट करके बताइए। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो श्वेत क्रांति का संबंध आपका दुग्ध उत्पादन से है, ऑप्शन नंबर बी दुग्ध उत्पादन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून सबसे पहले केरल से प्रवेश करता है, ऑप्शन नंबर डी केरल प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शहतूत रेशम उत्पादित करता है? तो शहतूत रेशम उत्पादित करने वाला राज्य, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटका। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी कर्नाटका शहतूत रेशम उत्पादित करता है। टंगस्टन उत्पादन के लिए प्रसिद्ध डेगाना खान किस राज्य में है? तो डेगाना जो खान है ये टंगस्टन उत्पादन के लिए और ये आपका राजस्थान में है, ऑप्शन नंबर सी राजस्थान में डेगाना खान। जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो जायकवाड़ी परियोजना जो स्थित है ये आपकी है गोदावरी नदी पर, ऑप्शन नंबर सी गोदावरी नदी राइट आंसर है। भारत में खनिज के तेल के भंडार मुख्यतः किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? तो खनिज तेल के भंडार मुख्यतः जो पाए जाते हैं ये अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर बी अवसादी चट्टानें प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पहले नेफा के नाम से जाना जाता था? तो अरुणाचल प्रदेश जो है उसको पहले नेफा के नाम से जाना जाता था। कोई कमेंट करके बता सकता है नेफा का फुल फॉर्म?
नेफा का फुल फॉर्म आप में से कोई कमेंट करके बता सकता है क्या? कमेंट करके जरूर बताइएगा। कुल्लू घाटी निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों के बीच में है, तो कुल्लू घाटी जो है ये धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में है। Option number A Dhauladhar Pir Panjal right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो बुर्जिल और जोजिला दर्रा ये आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी जम्मू कश्मीर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। सारगेसो क्या है? तो सारगेसो जो है ये एक सारगेसो सागर सुना होगा आपने, ये एक स्थिर जल या रुका हुआ जो है क्षेत्र है, शांत जल कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी सारगेसो सागर है और ये शांत जल वाला सागर कहलाता है। स्वेज नहर जलमार्ग के दोनों सिरों पर स्थित पत्तन युग्म कौन कौन सा है? तो स्वेज नहर की बात हो रही है तो स्वेज <clears throat> स्वेज नहर के दोनों तरफ जो है आपका पोर्ट सईद तथा स्वेज, एक तरफ पोर्ट सईद है, सईद है और एक तरफ स्वेज है। तो यहाँ पर option number D Port Said और स्वेज राइट आंसर है। चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर कितने दिनों में लगाता है? तो चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर सत्ताईस दशमलव तीन दिन में लगाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सत्ताईस दशमलव तीन दिन लगभग राइट आंसर हो जाएगा। ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो ग्रहों की गति का नियम आपका राइट आंसर हो जाएगा केपलर ने। ऑप्शन नंबर बी केपलर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। शनि ग्रह का सर्वप्रथम किस खगोल शास्त्री ने देखा था? तो शनि ग्रह को सबसे पहले गैलीलियो ने देखा था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए गैलीलियो ने शनि ग्रह को सबसे पहले देखा था। निम्नलिखित में से किस विद्वान ने प्राकृतिक नियमों के आधार पर जनसंख्या सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो प्राकृतिक नियमों के आधार पर जनसंख्या सिद्धांत का प्रतिपादन किया था माल्थस ने। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी माल्थस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। रॉकी पर्वत के पूर्वी ढालों पर उतरने वाली हवा को संयुक्त राज्य अमेरिका तथा कनाडा में क्या कहा जाता है? तो रॉकी पर्वत की बात हो रही है, चिनूक हवाएं कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी चिनूक प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व में पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। ऑप्शन नंबर बी संयुक्त राज्य अमेरिका राइट आंसर हो जाएगा। लेटेस्ट देख लेना, ये चेंज भी होता रहता है, लेकिन अभी संयुक्त राज्य अमेरिका है जब मैं वीडियो बना रहा था। डोलड्रम क्षेत्र की विशेषता क्या होती है? तो डोलड्रम क्षेत्र की विशेषता होती है निम्न दाब तथा एवं शांत पवन। ऑप्शन नंबर यहां पर डी निम्न दाब एवं शांत पवन। प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताब उल हिंद के लेखक कौन है? तो किताब उल हिंद के लेखक हैं आपके अलबरूनी। यहां पर आपका ऑप्शन नंबर ए अलबरूनी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस नगर को एम्पायर सिटी कहा जाता है? तो एम्पायर सिटी के नाम से न्यूयॉर्क को जाना जाता है। Option number C New York empire city जाना जाता है नाम से। निम्नलिखित में से कौन सी समुद्री नहर उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ती है? तो उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ने वाली समुद्री नहर है आपकी कील। ऑप्शन नंबर बी कील बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा नहर। संसार में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है आपका एशिया महाद्वीप। ऑप्शन नंबर यहां पर सी एशिया महाद्वीप राइट आंसर है। विश्व में लावा निर्मित मैदानों में निम्न में से किस फसल की सर्वाधिक कृषि की जाती है? तो लावा निर्मित मैदानों में सबसे ज्यादा कपास की खेती होती है। ऑप्शन नंबर बी कपास प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
रबड़ किस प्राकृतिक प्रदेश की उपज है? तो जो रबड़ है ये आपकी उपज है विषुवतीय प्रदेश की। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी विषुवतीय प्रदेश राइट आंसर हो जाएगा। सूर्य ताप के समान अवधि वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो ताप जहां पर है तो वहां पर समान ताप तो आइसोहेल रेखाएं। ऑप्शन नंबर ए आइसोहेल रेखाएं प्रश्न के लिए राइट आंसर है। प्रवाल भित्तियां समुद्री प्रारूप हैं, तो प्रवाल भित्तियां प्रतिरूप है किसकी? तो उष्णकटिबंधीय वर्षावनों की ये प्रतिरूप है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी उष्णकटिबंधीय वर्षावन राइट आंसर है। आकाश का सबसे चमकदार तारा कौन सा है? तो आकाश का सबसे चमकदार तारा है आपका सीरियस। ऑप्शन नंबर यहां पर डी सीरियस राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। स्लेट और संगमरमर क्या है? तो स्लेट और संगमरमर ये कायांतरित चट्टान कहलाती हैं। ऑप्शन नंबर सी कायांतरित चट्टान राइट आंसर हो जाएगा। द ग्रेट ओशन ट्रेड मार्ग किस महासागर से होकर गुजरता है? तो द ग्रेट ओशन ट्रेड मार्ग ये उत्तरी अटलांटिक महासागर से होकर गुजरता है। यहां पर ऑप्शन नंबर सी उत्तरी अटलांटिक महासागर राइट आंसर है। सेनकाकू द्वीप के स्वामित्व का विवाद किन दो देशों के बीच में है? तो सेनकाकू द्वीप इसके लिए लड़ रहे हैं चीन और जापान। ऑप्शन नंबर सी चीन और जापान राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा एक देश सर्वाधिक घना बसा है? तो सबसे ज्यादा घना बसा है आपका यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं Bangladesh. Option number D Bangladesh प्रश्न के लिए राइट आंसर है। विश्व में शीत मरुस्थलों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो शीत मरुस्थलों को टुंड्रा प्रदेश कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी टुंड्रा प्रदेश प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अल अजीजिया स्थित है, तो अल अजीजिया ये आपका सहारा मरुस्थल में स्थित है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी सहारा मरुस्थल राइट आंसर हो जाएगा। विश्व में किस महाद्वीप में आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है? तो आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है अफ्रीका में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी अफ्रीका प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। विश्व में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है आपका Brazil. Option number B Brazil प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है? तो प्रवाल भित्ति ये प्रशांत महासागर में मोस्टली है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी प्रवाल भित्तियां प्रशांत महासागर राइट आंसर हो जाएगा। माल्थस के अनुसार जनसंख्या कितने वर्षों में दुगनी हो जाती है? तो जनसंख्या प्रत्येक 25 वर्ष में दुगनी हो जाती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी 25 वर्ष प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मानस किस नदी की उपनदी है? तो मानस जो है ये आपकी ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी ब्रह्मपुत्र नदी राइट आंसर हो जाएगा। पेरियार वन्य पशु विहार किस राज्य में स्थित है? तो पेरियार वन्य पशु विहार केरल में स्थित है। Option number D Kerala right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी आपकी Godwin Austen. Option number A Godwin Austen right answer हो जाएगा। नॉर्मल ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन का द्रवीभूत मिश्रण कहलाता है। तो नॉर्मल ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन का मिश्रण ये आपका लिक्विड पेट्रोलियम गैस या द्रवित पेट्रोलियम गैस। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा। पुष्प के जनन चक्र हैं, तो पुष्प के जनन चक्र आपके पुमंग और जायंग है। ऑप्शन नंबर ए पुमंग और जायंग राइट आंसर है। वक की संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई क्या कहलाती है? तो वक की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई आपकी वक्क नलिका कहलाएगी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी वक्क नलिका प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। क्लोरीन बुझे हुए चूने के साथ प्रतिक्रिया करके क्या बनाती है? तो क्लोरीन बनाती है आपका ब्लीचिंग पाउडर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी ब्लीचिंग पाउडर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मोलास्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है? तो मोलास्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन कहलाएगा आपका कॉन्कोलॉजी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी कॉन्कोलॉजी राइट आंसर है। निम्न में से किसमें नाइट्रोजन पाया जाता है? तो नाइट्रोजन आपका पाया जाता है प्रोटीन में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी नाइट्रोजन प्रोटीन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, एक शैल या पत्थर के पीले अथवा लाल रंग में परिवर्तित होने का क्या कारण होगा? तो पीले अथवा लाल रंग में उसका ऑक्सीकरण हो जाए यदि, ऑक्सीडेशन ये कारण होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी ऑक्सीकरण ऑक्सीडेशन राइट आंसर है। किस परिघटना के कारण वातावरण में मरीचिकाएं या मिराज दिखाई देता है? तो मिराज जो दिखाई देता है ये प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर बी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन राइट आंसर है। नवजात शिशु को दी जाने वाली ट्रिपल वैक्सीन शिशु को किससे प्रतिरक्षित करती है? तो ट्रिपल वैक्सीन जो होती है ये काली खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया से बचाती है। ऑप्शन नंबर बी काली खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया राइट आंसर है। एक अपारदर्शी वस्तु के रंग का कारण वह रंग है जिसे वह, तो अपारदर्शी, अपारदर्शी वस्तु के रंग का कारण होता है वह वह रंग जिसको वो परावर्तित कर देता है। ऑप्शन नंबर सी परावर्तित कर देगा, उसी कलर का वो दिखाई देगा। निम्न में से कौन डीएनए अणु का एक घटक नहीं है? तो डीएनए अणु का एक घटक नहीं है पूछा गया है। यूरेसिल डीएनए अणु का एक घटक नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव नेत्र का भाग नहीं है? तो मानव नेत्र का भाग यहाँ पर जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं, फीमर नहीं है, ऑप्शन नंबर ए फीमर नहीं है। फीमर क्या है कमेंट करके बताइए। शरीर का कौन सा अंग है फीमर? नागफनी में प्रकाश संश्लेषी कार्य होता है, तो नागफनी में आपका पर्णकाय स्तंभ के द्वारा प्रकाश संश्लेषी कार्य होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी पर्णकाय स्तंभ राइट आंसर हो जाएगा। हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? तो हाइड्रोजन बम जो है ये विकसित किया था एडवर्ड टेलर ने। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी एडवर्ड टेलर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सबसे विशाल जीवित स्तनपायी कौन सा है? तो सबसे विशाल जीवित स्तनपायी है आपका ब्लू व्हेल या नीली व्हेल। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी ब्लू व्हेल या नीली व्हेल राइट आंसर है। तत्वों की प्रकृति को ज्ञात किया जा सकता है, तो तत्वों की प्रकृति को ज्ञात किया जा सकता है आपका इलेक्ट्रॉनिक विन्यासीकरण के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इलेक्ट्रॉनिक विन्यासीकरण प्रश्न के लिए राइट आंसर है। प्रकाश संश्लेषण में विमोचित ऑक्सीजन उत्पन्न होती है, तो प्रकाश संश्लेषण में विमोचित ऑक्सीजन पानी के प्रकाशीय अपघटन से ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा, उत्पन्न होगी। सर्वाधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? तो सबसे ज्यादा क्रियाशील धातु यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं आपके लिथियम है। Option number C lithium right answer हो जाएगा। सीस्मोग्राफ डैश का पता लगाने के लिए उपयोगी है, तो सीस्मोग्राफ से आप भूकंप का पता लगाते हैं। ऑप्शन नंबर बी भूकंप राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। टिटनेस किस वजह से होती है? तो टिटनेस जो है आपका बैक्टीरिया से होती है। ऑप्शन नंबर ए बैक्टीरिया से प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। समुद्री जल को शुद्ध जल में किस प्रक्रिया द्वारा बदला जा सकता है? तो समुद्री जल को शुद्ध जल में उत्क्रम परासरण के द्वारा बदला जा सकता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी उत्क्रम, उत्क्रम परासरण राइट आंसर है। पौधे ऊर्जा निम्न में से एक से ग्रहण करते हैं, तो जो पौधे होते हैं वो ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा से ग्रहण करते हैं। ऑप्शन नंबर सी रासायनिक ऊर्जा प्रश्न के लिए राइट आंसर है। दलहनी पौधे संबंधित है, तो दलहनी पौधे ये आपके लेग्यूमिनोसी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी लेग्यूमिनोसी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वाहिनी विहीन ग्रंथियों के स्रावण को कहा जाता है, तो वाहिनी विहीन ग्रंथियां जो होती हैं उसके स्रावण को हार्मोन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हार्मोन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एक मेगावाट घंटा एम डब्ल्यू एच बराबर होता है, तो एक मेगावाट घंटा एम डब्ल्यू एच तीन गुणे दस के ऊपर नौ की घात जूल होगा। यहाँ पर टाइपिंग, अ, जो है आपका एक सौ नौ लिखा है, उसको तीन गुणे दस के ऊपर नौ की घात जूल कर लेना, मैं सही कर देता हूँ, तो सही कर लीजिए, मैंने सही कर दिया। तीन गुणित, अ, तीन दशमलव छह गुणे दस के ऊपर नौ की घात जूल, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। अधिकतर कंप्यूटर समझ, अ, समझ सकता है, तो अधिकतर जो कंप्यूटर होते हैं ये आपकी मोस्टली अंग्रेजी भाषा को समझ सकते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर, वैसे कंप्यूटर बाइनरी लैंग्वेज में काम करते हैं, आपको पता होगा जीरो वन पर, ठीक है, बाइनरी लैंग्वेज पर काम करते हैं। नाभिक के धनावेशित होने की खोज किसने की थी? तो नाभिक के धनावेशित होने की खोज, खोज जो की थी ये रदरफोर्ड के द्वारा की गई थी। ऑप्शन नंबर बी रदरफोर्ड प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। किस, जिस न्यूनतम ताप पर कोई पदार्थ जलना शुरू करता है उसे उस पदार्थ का क्या कहा जाता है? तो उसे उस पदार्थ का ज्वलन ताप कहा जाता है। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी ज्वलन ताप प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहा जाता है? तो तत्व का सबसे छोटा भाग परमाणु कहलाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए तत्व का सबसे छोटा भाग परमाणु कहलाएगा। प्रकाश के निम्नलिखित प्रकारों में से किस किनका पौधे द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? तो पौधे के द्वारा तीव्र अवशोषण यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा नीले और लाल प्रकाश का। ऑप्शन नंबर बी नीला और लाल प्रकाश राइट आंसर है। लोह चुंबकीय पदार्थों के भीतर परमाणुओं की असंख्य अति सूक्ष्म संरचनाओं को क्या कहा जाता है? तो असंख्य अति सूक्ष्म संरचनाओं को डोमेन कहा जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी डोमेन प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा।
अग्नि नीरजा रोग किससे संबंधित है? तो अग्नि नीरजा रोग ये आपका सेब से संबंधित रोग है। ऑप्शन नंबर ए सेब प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा अग्नि नीरजा रोग के लिए। लेमार्कवाद का मूल सिद्धांत क्या है? तो लेमार्कवाद का मूल सिद्धांत है आपका उपार्जित लक्षणों की वंशागति। ऑप्शन नंबर यहां पर भी उपार्जित लक्षणों की वंशागति राइट आंसर हो जाएगा। पित्त का संचय किसमें होता है? तो पित्त का जो संचय होता है ये यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। जो ऑप्शन देगा उसमें से आपका ऑप्शन नंबर डी पित्ताशय में पित्त का संचय होता है। हिडगल परियोजना किस नदी पर है? तो हिडगल परियोजना ये आपकी स्थित है घाट प्रभा नदी पर। ऑप्शन नंबर एक घाट प्रभा नदी राइट आंसर। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन, नंदा देवी जीव मंडल किस राज्य में है? तो नंदा देवी जीव मंडल ये आपका स्थित है किसमें? उत्तराखंड में। ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड में नंदा देवी जीव मंडल है। आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर किस नदी के किनारे है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है आपको कि श्रीनगर जो है वो इनमें से किस नदी के किनारे पड़ता है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।